हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. मैं अभिषेक कुमार आपको गणित पढ़ा रहा हूं, जिसमें आज की वीडियो में हम त्रिकोणमिति पढ़ेंगे। देखिए, त्रिकोणमिति आपका चैप्टर नंबर हमारे पास क्या है, ये तीन है। हमने इससे पहले के दोनों चैप्टर समुच्चय, संबंध एवं फलन दोनों आपको पूरी वीडियो उपलब्ध हैं। आप प्लेलिस्ट में जा करके उसे पूरी वीडियो देख सकते हैं। आज हम त्रिकोणमिति शुरू कर रहे हैं, जिसमें सबसे पहले हम जानेंगे कि त्रिकोणमिति क्या है। त्रिकोणमिति, जैसे हम लोग गणित पढ़ रहे हैं तो गणित में त्रिकोणमिति हमें क्या करना है, हाइट। जैसे मान लीजिए हमारे पास कोई पहाड़ है, ठीक है ना, मान लीजिए ये कोई हाइट पर क्या है, पहाड़ है, और हम कहाँ खड़े हैं, यहाँ पर खड़े हैं, और क्या कर रहे हैं, इस पहाड़ को देख रहे हैं। तो इस पहाड़ की ऊंचाई कितनी है अगर ये ज्ञात करना हो, और ये हम जहाँ खड़े हैं यहाँ से लेकर के पहाड़ के बीच की दूरी क्या है, या यहाँ से लेकर के पहाड़ के शीर्ष की दूरी क्या है, इन सब चीज़ों को ज्ञात करने के लिए हम लोग त्रिकोणमिति का प्रयोग करते हैं। अधिकतर आज अधिकतर चैप्टर में आपको त्रिकोणमिति हमेशा देखने के लिए मिलेगी। दैनिक जीवन में भी हम लोग त्रिकोणमिति का उपयोग कर रहे होते हैं। तो सबसे पहले देखें कि त्रिकोणमिति है क्या। तो सीधी सीधी बात बोलते हैं कि त्रिकोणमिति कहते किसे हैं, त्रिकोणमिति कहते किसे हैं। देखिए हमने यहाँ क्या करा, यहाँ हमने इसे एक अज्यूम मान लिया है कि एक मीनार है या पहाड़ मान लीजिए, जिसे मीनार मान लेते हैं हम लोग इसे, ठीक है, मीनार हो गई है। अब मीनार को, मीनार की ऊंचाई ज्ञात करनी हो, मान लीजिए यहाँ कोई व्यक्ति है जो क्या कर रहा है, यहाँ से वो मीनार के शीर्ष को देख रहा है, यहाँ से वो मीनार के किसे सबसे निचले हिस्से को देख रहा है, तो यहाँ से लेकर के उसके निचले हिस्से की दूरी या यहाँ से लेकर के उसके शीर्ष के बीच की दूरी, इन सब चीज़ों को ज्ञात करने के लिए, या यहाँ बन रहे कोण, यहाँ बन रहे कोण और यहाँ बन रहे कोण, तो यहाँ आप देखिए जब हम इन सब भुजाओं को क्या कर देंगे, आपस में इन बिंदुओं को मिला देते हैं, तो जो बन के आता है वो क्या बन जाता है, त्रिभुज बन जाता है। क्या बन जाता है, त्रिभुज बन जाता है। तो त्रिभुज में क्या क्या होती है, त्रिभुज में हमारे पास क्या होता है, त्रिभुज में जो ये सब हैं, ये सब, इन सब लाइनों को हम लोग क्या कहते हैं, भुजा कहते हैं, ठीक है। और यहाँ उनके बीच बने हुए को क्या कहते हैं, कोण कहते हैं। क्या कहते हैं, कोण कहते हैं। तो त्रिकोणमिति की बात करें तो त्रिकोणमिति कहते किसे हैं, तो कहते हैं कि गणित की वह शाखा, गणित की वह शाखा जिसके अंतर्गत, या हम लोग कह सकते हैं कि गणित की वह शाखा जिसमें त्रिकोण की भुजाओं, त्रिकोण की, त्रिकोण किसे कहते हैं, जिसमें क्या होती हो, तीन कोण होते हो, जिसमें क्या होते हो, तीन कोण होते हो। या आप कह सकते हैं कि त्रिभुज, गणित की वह शाखा जिसमें त्रिभुज की भुजाओं और कोणों के बीच का बीच के संबंधों का अध्ययन किया जाता है, त्रिकोणमिति कहलाती है। ठीक है, आप कह सकते हैं गणित की वह शाखा जिसमें त्रिभुज की भुजाओं, जिसमें त्रिभुज की भुजाओं एवं कोणों के मध्य, कोणों के मध्य संबंधों का, के मध्य संबंध का अध्ययन किया जाता है, अध्ययन किया जाता है। ठीक है ना, ये हमारी क्या कहलाती है, त्रिकोणमिति कहलाती है। ठीक है ना, देख लीजिए, गणित की वह शाखा जिसमें त्रिभुज की भुजाओं एवं कोणों के मध्य क्या किया जाता है, संबंध का अध्ययन किया जाता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, त्रिकोणमिति कहते हैं। देखिए त्रिकोणमिति में हम जिन चीजों की चर्चा करेंगे उसमें सबसे पहले चर्चा करेंगे हम लोग कोण की। किसकी चर्चा करेंगे, कोण की। ध्यान से देखिए, यहाँ देखिए हमने एक चित्र बनाया था जिसमें हमने क्या बनाया था, एक कोण बनाया था ना। तो सबसे पहले चर्चा करेंगे किसके, कोण की। कोण किसे कहते हैं। ठीक है, यहाँ हम त्रिकोणमिति पढ़ रहे हैं तो त्रिकोणमिति के हिसाब से देखेंगे कोण किसे कहते हैं। वैसे आप जानते हैं कोण को क्या बोल रहे हैं, एंगल। ठीक है, कहते हैं मान लीजिए हमने क्या ले ली है, ये एक रेखा ले ली है। ठीक है, किरण जिसे कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, किरण, जिसका क्या होता है, किरण। ठीक है, ये हमारी क्या हो गई, किरण हो गई। क्या कह रहे हैं, किरण के प्रारंभिक बिंदु को, किरण के जो ये हमारा देखिए ये किरण बनाए हैं हम, तो ये किरण का कौन सा बिंदु है, प्रारंभिक बिंदु है। ठीक है, तो किरण कह रहे हैं कि किसी किरण को उसके प्रारंभिक बिंदु से या प्रारंभिक बिंदु के परितः घुमाने पर बनने वाली आकृति क्या कहलाती है, कोण कहलाती है। जैसे हमने यहाँ किरण बनाई है, इस किरण का ये कौन सा बिंदु है, प्रारंभिक बिंदु है। हमने यहाँ से पकड़ा और इसको क्या कर दिया, ऐसे घुमा दिया यहाँ। ठीक है, तो जो आकृति बनी वो ऐसे बन गई। ठीक है, तो प्रारंभिक और यहाँ से यहाँ तक में घुमाने में जितना जो किरण थी उसे प्रारंभिक स्थान से जितना घुमाया गया तो वो क्या कहलाने लगता है, कोण कहलाने लगता है। अर्थात हम कहते हैं कि किसी किरण को उसके प्रारंभिक बिंदु के परितः, बिंदु के परितः घुमाने पर जो आकृति बनती है वो क्या कहलाती है, कोण कहलाती है। ठीक है ना, इसे क्या कह रहे हैं हम लोग, कोण कह रहे हैं। ठीक है, कैसे कहेंगे कोण को, कहेंगे कि किसी किरण को, किसी किरण के प्रारंभिक, किसी किरण के प्रारंभिक बिंदु बिंदु, किसी किरण के प्रारंभिक बिंदु के परितः, परितः माने आप कह सकते हैं कि किरण के इस ओर भी आप घुमा सकते हैं, किरण के उस ओर भी घुमा सकते हैं, मतलब आप किरण के दोनों तरफ घुमा सकते हैं। इसके लिए आप बाध्य नहीं है कि आप सिर्फ ऊपर की तरफ घुमा सकते हैं। ठीक है, परितः माने होता है चारों ओर, तो आप कह सकते हैं चारों ओर भी क्या कर सकते हैं, उसे घुमा सकते हैं। बिंदु के परितः घुमाने पर, बिंदु के परितः घुमाने पर बनी आकृति, बनी आकृति क्या? कोण कहलाती है। बनी आकृति ऐसे लिख देते हैं, बनी आकृति होती है, ठीक है ना। ये कौन होती है? कोण होती है, ठीक। ये हो गया हमारा क्या? कोण की परिभाषा। यहाँ आपको कुछ बातें ध्यान में रखनी पड़ेगी कि कोण का मेजरमेंट कैसे करते हैं, जिसे हम आपको नोट में बता रहे हैं, ठीक है ना। ध्यान सुनिए, हमने जो किरण मानी है, जो हमने क्या मानी है? किरण। अगर इस किरण के प्रारंभिक बिंदु से इस किरण को वामावर्त की दिशा में घुमाएं, किधर की दिशा में? बाईं दिशा में घुमाएं, तो बनने वाला जो कोण होगा वो पॉजिटिव होगा, धनात्मक कोण कहा जाएगा। समझ गए कैसे? कह रहे हैं कि यदि यदि किरण के प्रारंभिक, यदि किरण के प्रारंभिक बिंदु को, यदि किरण के प्रारंभिक बिंदु को वामावर्त, वामावर्त दिशा में घुमाए तो कोण कैसा बनेगा? धनात्मक बनेगा। कैसा बनेगा? धनात्मक बनेगा, धनात्मक होगा लिख देते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा कोण मेजर करते समय जब आप कोण मापते हैं प्रोटेक्टर चांदे की सहायता से, तब आप कोण को कैसे मापते हैं? वामावर्त दिशा में। इसी दिशा में आप कोण को क्या करते हैं? मापते हैं। इसका मतलब है कि जब आप उस बिंदु के परितः कोण को मापते हैं तो वामावर्त दिशा में यदि आप मापेंगे तो वो कोण क्या कहलाएगा? धनात्मक कोण कहलाएगा। दूसरी स्थिति क्या है? अगर आप यही कोण क्या करें, वामावर्त के वामावर्त के सिवाय दक्षिणावर्त में माप दें। कैसे माप दें? दक्षिणावर्त अर्थात कौन सी स्थिति में माप दें? आप इधर से इधर माप दें, ठीक है ना, ऐसे माप दें, तो ये जो एंगल होगा वो कैसा होगा? नेगेटिव एंगल होगा, ऋणात्मक एंगल होगा। वो भी हम यहाँ पॉइंट में लिख देते हैं। ये रहा फर्स्ट पॉइंट और ये रहा कौन सा पॉइंट? सेकंड पॉइंट। क्या यहां से लिख देते हैं कि बिंदु को कहां? दक्षिणावर्त, दक्षिणावर्त दिशा में घुमाएं, दिशा में घुमाएं तो कोण कैसा बनेगा? कोण हमारा ऋणात्मक हो जाएगा। कैसा हो जाएगा? ऋणात्मक होगा, ठीक है। ये रहा क्या कोण के बारे में आपको आपको जो जानकारी मिली है वो कौन कौन सी है। सबसे पहली बात तो कोण किसे कहते हैं, दूसरी बात कोण को मापते कैसे हैं। यदि आप कोण को उसके प्रारंभिक बिंदु से वामावर्त दिशा में मापेंगे तो कोण धनात्मक होगा, अगर उसे दक्षिणावर्त दिशा में मापेंगे तो कोण कैसा होगा? ऋणात्मक होगा। कोणों को मापने की हमारे पास त्रिकोणमिति में दो विधियां हैं, ठीक है। कोणों को मापने की हमारे त्रिकोणमिति में कितनी विधियां हैं? दो विधियां हैं। हम कोण मापने की दोनों विधियों के बारे में आपसे जरूर चर्चा करेंगे, विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे, क्योंकि आने वाली प्रश्नावली जो होगी वह कोण मेजर पर आधारित होगी और कोणों को मापने और उन दोनों के बीच का संबंध तो हमेशा हमेशा हमारे साथ रहने वाला है। इस वजह से सबसे जरूरी है कि दोनों कोणों के बारे में पढ़ें और दोनों कोणों के, के बीच संबंध पढ़ें, ठीक है। देखिए कोणों की माप, कोणों की माप। देखिए, मापने के लिए त्रिकोणमिति में जो दो विधियां हैं वो उसमें से पहली विधि का नाम है डिग्री में। सबसे पहले तो कोण को किसमें मापा जाता है? डिग्री में, ठीक है। और जो दूसरी विधि है उस दूसरी विधि का नाम है रेडियन में। किसमें मापा जाता है? रेडियन में। हम यहां आपको डिग्री में और रेडियन में जो मापा जाना है उसके बारे में जो चर्चा करेंगे उसमें ये डिग्री, डिग्री में कैसे मापा जाना है ये आपको सीधे सीधे बता रहे हैं। अब यहाँ इसके लिए परिभाषा की कोई चर्चा नहीं कर रहे हैं और ना तो रेडियन में के लिए कोई चर्चा कर रहे हैं। आपको बता रहे हैं कि डिग्री में कैसे मापते हैं। आपने प्रोटेक्टर से नापा है, माप किया है ना कोण का, तो प्रोटेक्टर से जब आप मापते थे तो उसे किस हिसाब से नापते थे? 360 डिग्री के अकॉर्डिंग नापते थे। क्यों? क्योंकि एक जब पूरा चक्र हो जाता था, जब किसी कोण को मापते थे तो एक पूरा चक्कर हो जाता था, तो वो पूरा कितने डिग्री का कोण बना लेता था? 360 डिग्री। कितना? 360 डिग्री। तो 360 डिग्री, ठीक है, किसी कोण का एक बटा तीन सौ साठवां भाग क्या कहलाता है? डिग्री कहलाता है। क्या कहलाता है? डिग्री कहलाता है। किसी भी कोण का एक बटा तीन सौ साठवां भाग क्या कहलाता है? एक डिग्री कहलाता है। तो कोण को मापने की जब हम लोग 360 के सीधे सीधे आप समझिए कि डिग्री में क्या होता है, तो आप ये समझिए कि जब हम लोग कोण को 360 डिग्री के रिस्पेक्ट में मापते हैं तो वो जो माप होती है वो डिग्री में कहलाती है। कोण को किसमें? 360 डिग्री के रिस्पेक्ट में जब मापते हैं वो कोण की माप क्या कहलाती है? डिग्री में कहलाती है। और रेडियन की बात करें तो रेडियन में जो कोण होता है वो वृत्त में उसके चाप और त्रिज्या पर निर्भर करता है, ठीक है। जैसे यहां देखिए हमने क्या बना दिया, एक वृत्त बना दिया। कहा जाता है कि यदि कोई वृत्त हो, यदि कोई वृत्त जिसका केंद्र क्या हो, जिसका केंद्र कुछ भी ओ हो, मान लीजिए केंद्र ओ हो, लेकिन त्रिज्या क्या होनी चाहिए? इकाई होनी चाहिए, एक इकाई। कहेंगे इकाई त्रिज्या के एक वृत्त, एक वृत्त, एक वृत्त की इकाई चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण एक रेडियन कहलाता है। देखिए ये हो गया हमारा क्या, ये हो गई हमारी त्रिज्या और ये भी हमारी क्या हो गई त्रिज्या। यहां से यहां तक की जो दूरी है वो क्या कहलाएगी? चाप कहलाएगी। क्या कहलाएगी? चाप। आर्क कहते हैं इसे, क्या कहते हैं? आर्क, ठीक है। इस आर्क द्वारा केंद्र पर जो बना कोण होता है, अगर आप इस, इसके हिसाब से मापते हैं वृत्त के हिसाब से, तो वो क्या कहलाता है? रेडियन कहलाता है। क्या कहलाता है? रेडियन कहलाता है। आप सीधे सीधे अगर समझना चाहें इसे, जैसे 360 के हिसाब से आपने समझा है तो इसे क्या समझते हैं? 2 पाई। क्या समझते हैं? 2 पाई, ठीक है। जब 2 पाई के रिस्पेक्ट में कोई कोण मापा जाएगा, पाई की रिस्पेक्ट में, किसमें? पाई की रिस्पेक्ट में मापा जाएगा, तो वो क्या कहलाएगा? रेडियन कहलाएगा। और यदि वो 360 के रिस्पेक्ट में मापा जाएगा तो क्या कहलाएगा? वो डिग्री कहलाएगी, ठीक है ना। ये छोटी छोटी साफ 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 बातें हैं। डिग्री में माप के लिए, डिग्री में माप के लिए, माप के लिए आधार, माप के लिए आधार कौन होता है? 360 होता है। या आप कह सकते हैं कि आप एक चक्कर पूरा करिए, कितना चक्कर? एक चक्कर आप जब पूरा करेंगे तो कितने डिग्री का कोण बन जाएगा? 360 डिग्री का कोण बनेगा। और इसी के आधार पर जब माप होती है तो वो माप क्या कहलाती है? डिग्री में कहलाती है। ठीक है, यहां अगर आप देखें तो कोण जो होता है वो कैसे बनता है? कोण बराबर होता है चाप बटे त्रिज्या। ठीक है, ध्यान से देख लीजिए, कोण बराबर क्या होता है? चाप बटे त्रिज्या। एकांक चाप का या इकाई चाप द्वारा इकाई त्रिज्या के वृत्त, एकांक एक, एकांक चाप द्वारा इकाई त्रिज्या के वृत्त। अब एक हमारा क्या हो गया? चाप भी हमारा क्या हो गया? एक हो गया, और त्रिज्या भी क्या हो गई? एक हो गई। तो जो कोण बनेगा वो कितना बनेगा? एक रेडियन बनेगा। हम आपसे कह रहे हैं कि जब माप किसमें हो, 2 पाई के आधार पर हो रही होगी, तो वो माप किसमें कहलाएगी? रेडियन में कहलाएगी। जब भी कोई माप पाई में दिख जाए तो आप समझिएगा कि वो माप जो की गई है वो किसमें की गई है? रेडियन पद्धति में की गई है। ठीक है, तो कोणों को मापने की हमारे पास कितनी विधियां हो गई? दो विधि हो गई। पहली कौन सी है? डिग्री विधि है। दूसरी कौन सी है? रेडियन विधि है। रेडियन विधि में कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या, एकांक चाप द्वारा इकाई त्रिज्या के वृत्त पर, वृत्त के केंद्र पर अंतरित कोण क्या कहलाता है? एक रेडियन कहलाता है। ठीक है, यहां जो पूरा कोण बन रहा होता है वो कितना बनता है? 2 पाई बनता है। ठीक है, ये रहा आपका क्या रेडियन के बारे में जानकारी, और ये क्या डिग्री के बारे में। अब हम इन दोनों के बीच क्या कर लेते हैं? संबंध स्थापित कर लेते हैं। क्या relation between degree and radian. ठीक है, क्या डिग्री एवं रेडियन के मध्य संबंध, डिग्री और रेडियन के मध्य संबंध। ठीक है, देखिए डिग्री और रेडियन के मध्य संबंध क्या होता है। आप देखें तो यहाँ एक चक्कर पूरा करने में कितना कोण बनाता है? 360 डिग्री, और यहाँ एक चक्कर पूरा करने पर कितना कोण बनता है? 2 पाई। तो दोनों को क्या कर दीजिए आप आपस में बराबर कर दीजिए, अर्थात 2 पाई बराबर 180। कितना गलत हो गया, 180 नहीं सॉरी, कितना हो जाएगा? पूरा कोण कितना बन रहा है? 360। कितना हो जाएगा? 360। आप दो को क्या करेंगे, यहाँ ट्रांसफर करेंगे। जब दो को ट्रांसफर करेंगे तो ये हो जाएगा पाई बराबर 360 बटा कितना? 2, और आपको आंसर कितना मिल जाएगा? 180। अर्थात पाई और पाई और डिग्री में जो अंतर है, रेडियन और डिग्री में जो संबंध है वो पाई बराबर कितना है? 180। ठीक है, ये हमारा रहा क्या रिलेशन, किसमें किसमें, डिग्री में और किसमें, रेडियन में। ठीक है, आगे हम त्रिकोणमिति में डिग्री और रेडियन में जो संबंध पढ़े थे उनके बीच संबंध स्थापित करते हुए कुछ प्रश्नों को सॉल्व करते हैं कि डिग्री में कोण को कैसे और रेडियन में कोण को कैसे लिखते हैं। जैसे मान लीजिए हमारे पास पास कोई प्रश्न आए, प्रश्न के हिसाब से आप समझ सकते हैं कि अच्छा प्रश्न के हिसाब से कैसे, आप सबसे पहले ये देख लीजिए कि आपसे किस टाइप के प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रश्न आपसे दो टाइप के पूछे जाएंगे। पहला टाइप होगा, आपसे कहा जाएगा कि डिग्री को क्या करिए, परिवर्तित कीजिए रेडियन में, फर्स्ट टाइप होगा, ठीक है। सेकंड टाइप आपसे पूछा क्या जाएगा, इसका विपरीत कि रेडियन आएगा, क्या आएगा, रेडियन आएगा, और इसे किस में बदला जाएगा, इसे बदला जाएगा डिग्री में, ठीक है। डिग्री की और भी कुछ खास बातें हैं, जैसे डिग्री जो होती है उसे आपसे ये पूछा जा सकता है कि एक डिग्री में कितने मिनट होते हैं, तो आप बता सकते हैं एक डिग्री में 60 मिनट होते हैं। मिनट बताने के लिए हम लोग यहाँ डैश लगाते हैं, क्या लगाते हैं, डैश लगाते हैं, इसे डैश पढ़ते हैं, ठीक है, डैश, ठीक है। 60 पर एक लाइन खींची रहेगी तो उसे क्या पढ़ेंगे, मिनट, क्या पढ़ेंगे, मिनट। इसका शाब्दिक अर्थ भी बात लिख देते हैं यहाँ पर, इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है, मिनट। दूसरी बात आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, तो आप उसके ऊपर कितनी लाइनें खींच देंगे, दो लाइनें खींच देंगे। इसे इसे भी क्या पढ़ेंगे, डबल डैश पढ़ेंगे, ठीक है। ये भी हमारा क्या है, डैश है, लेकिन वो कैसा है, डबल डैश है। और इसका भी शाब्दिक अर्थ क्या होता है, मिनट ही होता है। क्या होता है, गलत हो गया, सेकेंड होता है। जब दो लाइनें खींची रहेंगी तो उसे क्या पढ़ेंगे, सेकंड, और एक लाइन खींची रहेगी तो उसे क्या पढ़ेंगे, मिनट पढ़ेंगे। एक डिग्री बराबर कितना होता है, 60 मिनट, एक मिनट बराबर कितना होता है, 60 सेकंड। ऐसे ही रेडियन की भी एक खास बात है, और सबसे ज्यादा प्रश्न अगर पूछा जाता है तो वो भी है कि एक रेडियन बराबर कितना होता है, एक रेडियन, ठीक है, एक रेडियन, रेडियन को उसके उसके ऊपर सी, ठीक है, सी से प्रदर्शित करते हैं रेडियन को, ठीक है। देखिए एक रेडियन बराबर क्या हो जाएगा, एक रेडियन बराबर होता है सत्तावन अंश सोलह मिनट लगभग, ठीक है ना, इतना होता है। ये भी क्या किया जाता है, अधिकतर परीक्षाओं में, वनडे एग्जामों में ये भी पूछा जाता है सबसे ज़्यादा ये, ठीक है, कि एक जो रेडियन है वो कितने डिग्री के बराबर होता है, तो एक रेडियन जो होता है वो सत्तावन डिग्री सोलह मिनट के बराबर होता है लगभग, ठीक है। बढ़ते हम लोग आगे। हमने आपसे कहा कि आपसे इस प्रश्न से आपसे दो प्रकार की सवालें पूछी जाएंगी, पहला डिग्री से रेडियन में बदलना और दूसरा रेडियन से डिग्री में बदलना, ठीक है। देखिए आप ध्यान रखेंगे कि जब आप डिग्री से रेडियन में जा रहे होंगे, किससे, डिग्री से रेडियन में जा रहे होंगे, तो आप क्या करेंगे, गुणा करेंगे पाई बटा एक सौ अस्सी से, ठीक है। कितने से, डिग्री से रेडियन में जाने हेतु आप क्या करेंगे, पाई बटा एक सौ अस्सी से क्या करेंगे, गुणा करेंगे, तो जो आंसर आएगा वो क्या कहलाएगा, रेडियन में होगा। रेडियन से डिग्री में जाने के लिए आपको गुणा करना पड़ेगा 180 बटा पाई से, ठीक है ना। आप इन दोनों बातों का ध्यान रखें, बहुत जरूरी है, तभी आप कोणों को एक दूसरे में क्या कर पाएंगे, आप इंटरचेंज कर पाएंगे। जैसे कुछ उदाहरणों के माध्यम से हम देखते हैं, आपके सामने उदाहरण संख्या एक है जिसमें कह रहे हैं 30 डिग्री को क्या करिए, रेडियन में परिवर्तित कीजिए। किसमें, रेडियन में, ठीक है ना। यहाँ देखिए सबसे पहली बात तो हमने आपको सिखाया कि सवालें दो तरीके से पूछी जाएंगी, तो ये तरीका नंबर कौन सा है, पहला वाला जिसमें आपको डिग्री दी गई है, रेडियन क्या किया जा रहा है, पूछा जा रहा है। तो आप क्या करेंगे, आपको कुछ नहीं करना है, ये 30 डिग्री है, 30 डिग्री में कितने से गुणा करना है, पाई बटा 180 से, ठीक है। यही सिखाया गया ना आपको कि यहाँ जो भी डिग्री दी जाएगी उसमें पाई बटा 180 से क्या कर दीजिएगा, गुणा कर दीजिएगा। जो आंसर मिलेगा वो किस में लिखा जाएगा, रेडियन में लिखा जाएगा। तो आंसर कितना हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो क्या हो जाएगा, भाग देंगे तो ये कट जाएगा, फिर तीन से काटेंगे इसे तो ये कितना हो जाएगा, तीन छः अट्ठारह, पाई बाई सिक्स, ठीक है ना। और हमने आपसे कहा था कि जब पाई में आंसर दिखता है तो वो जो वैल्यू होती है वो रेडियन वैल्यू कही जाती है। तो ये पाई बटा छः क्या हो जाएगा, रेडियन, ठीक है। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि 30 डिग्री कहें या पाई बटा छः कहें, दोनों बातें एक ही होंगी। पाई बटा छः रेडियन में होगा, 30 क्या होगा, डिग्री में होगा। इसी प्रकार से देखिए आपसे ये भी पूछा जा सकता है उदाहरण नंबर दो कि 120 डिग्री को किसमें, रेडियन में परिवर्तित कीजिए। 120 डिग्री को किसमें, रेडियन में परिवर्तित कीजिए। तो 120 डिग्री को रेडियन में परिवर्तित कैसे करेंगे, 120 डिग्री, ठीक है, ध्यान से देखिए। सबसे पहली बात तो यहाँ पहली वाली बात है कि दूसरी, तो आप देखेंगे तो यहाँ डिग्री दी गई है, इसलिए कौन सी बात हो गई, पहली बात है। पहली बात में हम लोग क्या करते हैं, गुणा करते हैं, कितने से, पाई बटा 180 से। पाई बटा 180 से गुणा कर दीजिए, क्या कर लीजिए, इसे हल कर लीजिए। इसको हल करने के लिए इसका बटा कितना, एक कर लीजिए। ये गुणा करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 120 पाई बटा कितना, 180। एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। कोई ऐसी संख्या ढूंढिए जिससे ऊपर वाला भी कटे और नीचे वाला भी कटे, ठीक है। एक ही चाकू से दोनों को काटना है, इसलिए हमने जो चाकू बनाई वो किसकी बनाई, छः की। छः के से काटेंगे तो छः दूनी बारह और नीचे छः तिरी अठारह, ठीक है। ये हो जाएगा टू पाई बाई थ्री, ठीक है। आज ही सीख लीजिए कि रेडियन से पाई में और पाई से रेडियन में कैसे परिवर्तित करते हैं। पूरी जिंदगी आपके साथ रहने वाला है ये, जब जब आप बदलेंगे तब तब, ठीक है। आगे देखिए और भी उदाहरणों पर हम चर्चा कर लेते हैं। जैसे आपसे पूछ लिया जाए 150 डिग्री को किसमें बदलिए, रेडियन में परिवर्तित कीजिए। किसमें, रेडियन में परिवर्तित कीजिए। तो आप क्या करेंगे, आपको करना क्या है, 150 डिग्री को रेडियन में परिवर्तित करने के लिए ध्यान रखना है कि बात कौन सी है, पहली वाली डिग्री से कहाँ जाना है, रेडियन में, तो रास्ते में कौन मिलेगा, पाई बटा एक सौ अस्सी। भाई उससे तो गुणा करके चलना ही पड़ेगा, क्योंकि हम डिग्री से कहाँ जा रहे हैं, रेडियन में, बीच में कौन बैठा है, पाई बटा एक सौ अस्सी। तो क्या कर दीजिए, गुणा कर दीजिए, कितने से, पाई बटा एक सौ अस्सी से। इसका बटा क्या कर लीजिए, एक कर लीजिए, ठीक है। तो गुणा कर लेंगे, अंश का गुणा अंश में हो जाएगा, ये हो जाएगा 150 पाई बटा ये हो जाएगा 180। एक जीरो से एक जीरो क्या हो जाएगा, कट जाएगा। आप क्या कर लीजिए, वो फिर से तलवार ढूंढिए जो ऊपर वाले को भी काटे नीचे वाले को भी काटे।
तो तीन मिलेगा। कौन मिलेगा? तीन। तीन से काटेंगे तो तीन पचे पंद्रह, तीन छक अट्ठारह, ये रहा आपका आंसर पाँच पाई बाई छः। ठीक है, आप चाहे 150 अंश कहें, डिग्री कहें या पाँच पाई बाई छः रेडियन कहें, दोनों बातें क्या होंगी? एक होंगी। ठीक है ना, ये रहा रेडियन से डिग्री से रेडियन में परिवर्तन। अब कुछ सवालों में हम देख लेते हैं किससे, रेडियन से डिग्री में परिवर्तन। किससे? रेडियन से डिग्री में परिवर्तन। देखिए इसके लिए उदाहरण नंबर एक, इसके लिए उदाहरण नंबर एक ले लेते हैं। पाई बटा तीन को किसमें, डिग्री में परिवर्तित कीजिए। किसमें? डिग्री में परिवर्तित कीजिए। तो आप देख पा रहे होंगे इसके पास जो सवाल है वो किस टाइप की है, तो ये हो गया हमारा टाइप टू। क्या हो गया? टाइप टू। ये फर्स्ट टाइप है। ये कौन सा टाइप है? फर्स्ट टाइप है। और ये टाइप जो है वो कौन सा है? टाइप टू है। ठीक है, तो टाइप टू की है। टाइप टू में आप देख रहे होंगे कि जब आप रेडियन से पाई की ओर बढ़ने लगते हैं तो कौन मिलता है? एक सौ अस्सी बटा पाई। पूछ रहे हैं ना आप कहाँ जा रहे हो, तो मुझे लिवा के चलो, उसे लिवा के चलना पड़ेगा। तो यहाँ कितना हो जाएगा, आप इसे सॉल्व करोगे तो हो जाएगा कितना, पाई बटा तीन। रास्ते में कौन मिला? रास्ते में मिला एक सौ अस्सी बटा पाई। ठीक है, इनको लेके चलना पड़ेगा। क्या हो जाएगा, पाई से पाई कट जाएगा, यहाँ हो जाएगा एक सौ अस्सी बटा तीन, तीन छक अट्ठारह। क्या कर रहे हैं, इसे हल कर ले रहे हैं। तीन छक अट्ठारह और हमारे पास क्या बचेगा, एक जीरो। ये हो गया आपका क्या, डिग्री में परिवर्तन। आप पाई बाई तीन बोलिए या साठ डिग्री बोलिए, बात दोनों एक ही है। ठीक है, आगे देखिए और भी उदाहरण देख लेते हैं। जैसे उदाहरण नंबर दो ले लेते हैं, नब्बे, नब्बे नहीं, पाई बाई दो, पाई बाई दो, पाई बाई दो को क्या करिए, डिग्री में परिवर्तित कीजिए। किसमें? डिग्री में परिवर्तित कीजिए, डिग्री में परिवर्तित कीजिए। फिर से वही बात, ये सवाल है कौन सी टाइप की, टाइप टू की। टाइप टू में क्या होता है, जब रेडियन से डिग्री की तरफ बढ़ते हैं तो कौन मिलता है, एक सौ अस्सी बटा पाई। तो हम लोग क्या करेंगे, पाई बाई टू में गुणा करेंगे एक सौ अस्सी बटा पाई से, पाई से पाई क्या हो जाएगा, कट जाएगा, दो से डिवाइड करेंगे तो एक सौ अस्सी बटा कितना हो जाएगा, दो, आंसर हो जाएगा कितना, नाइन्टी डिग्री। ठीक है ना, इस प्रकार हम लोग डिग्री से रेडियन और रेडियन से डिग्री की तरफ क्या करते हैं, बढ़ते हैं, बदलते हैं। ठीक है, ये रहा आपका क्या, दोनों तरीके बदलने के। और ये टेबल आपको याद होनी चाहिए कि एक अंश में साठ डिग्री, एक डिग्री में साठ मिनट, एक, एक रेडियन में सत्तावन डिग्री सोलह मिनट। ठीक है, जितने उदाहरण अभी आपके सामने प्रस्तुत किए गए थे वो सभी उदाहरण जो थे वो एकदम नॉर्मल उदाहरण थे। यदि आपके पास थोड़ा सा भी अगर क्रिटिकल उदाहरण आता है तो इस उदाहरण को जरा ध्यान से देखिए। आपकी किताब का हम पहला उदाहरण लेते हैं जिसमें उन्होंने कहा है चालीस अंश बीस मिनट को, उन्होंने कहा है कि चालीस अंश बीस मिनट को रेडियन में परिवर्तित कीजिए। किसमें परिवर्तित कीजिए? रेडियन में। रेडियन देखते ही आपके दिमाग में आना चाहिए कि हमें जो रेडियन में परिवर्तित करना है वो टाइप कौन सा है, फर्स्ट टाइप है। फर्स्ट टाइप में क्या होता है, डिग्री टू रेडियन में जाने के लिए पाई बटा एक सौ अस्सी से क्या करना पड़ता है, गुणा करना पड़ता है। लेकिन सबसे पहली बात तो यहाँ क्या है, यहाँ दो बातें हैं। एक तो ये क्या है, चालीस डिग्री है, दूसरा ये जो है वो क्या है, मिनट है।
तो सबसे पहले इस मिनट को क्या करना पड़ेगा, हमें डिग्री में परिवर्तित करना पड़ेगा। बिना डिग्री में परिवर्तित किए आप सवाल को लगा नहीं सकेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस 20 मिनट को क्या करेंगे, डिग्री में परिवर्तित करेंगे, इसके साथ ऐड कर देंगे, ठीक है। देखिए ध्यान से, हम जानते हैं, क्या करते हैं, हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि जो एक डिग्री होता है वो बराबर होता है कितने के, 60 मिनट के। एक डिग्री बराबर कितना होता है, 60 मिनट। अगर एक मिनट की बात पूछी जाए कि एक मिनट में कितना होता है, तो एक मिनट में हो जाएगा एक बटा साठ डिग्री, ठीक है ना। क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिए, हम लोग क्या करेंगे, ये 60 इधर ट्रांसफर कर देंगे बराबर के, तो एक बटा सात हो जाएगा, बराबर कितना हो जाएगा, एक मिनट। एक मिनट बराबर कितना हो जाएगा, एक बटा साठ डिग्री। हमें कितना मिनट चाहिए, 20 मिनट चाहिए, तो हम दोनों पक्षों में 20 से क्या कर देते हैं, गुणा। 20 से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा 20 गुणे एक बटा साठ डिग्री बराबर ए एक डिग्री एक मिनट गुणे 20, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, जब 20 से गुणा होगा तो ये कितना हो जाएगा, बीस बटा साठ डिग्री, ठीक है, बराबर ये कितना हो जाएगा, 20 मिनट। एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, दो एक नाम दो, दो तिहाई छः, एक बटा तीन अंश बराबर हो जाएगा 20 मिनट। अर्थात यहाँ जो जो 20 मिनट लिखा है वो कितना है, एक बटा तीन अंश है, एक बटा तीन अंश। देखिए क्या करेंगे, अब इसे लिखेंगे 40 डिग्री प्लस 20 मिनट, ठीक है। अब 20 मिनट को किस में परिवर्तित कर देंगे, 20 मिनट को परिवर्तित कर देंगे अंश में, तो ये हो जाएगा 40 अंश प्लस एक बटा तीन अंश। इसे क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। सॉल्व करेंगे तो इसका बटा क्या करेंगे, एक, एलसीएम लेंगे, ठीक है। हम लड़ाई कॉन्सेप्ट लगा देते हैं यहाँ, एलसीएम लेने से बचने के लिए क्या करेंगे, लड़ाई कॉन्सेप्ट में क्या होता है, सबसे पहले एक का गुणा कहाँ, तीन में, तीन एक नाम तीन, दूसरा इस तीन का गुणा कहाँ, चालीस में, तो चार तिहाई बारह, एक सौ बीस अंश, प्लस एक का गुणा कहाँ, एक में, यहाँ कितना हो जाएगा, एक सौ इक्कीस बटा तीन डिग्री। अब जाकर के आपकी सवाल तैयार हुई है कि आप उसे क्या करो, रेडियन में परिवर्तित कर सको। इससे पहले तो आप सवाल को रेडियन में परिवर्तित ही नहीं कर सकते थे। क्यों? क्योंकि ये जो 20 मिनट था वो क्या था, अंश में नहीं था, और जो सूत्र हम जानते हैं वो सीधे ये जानते हैं कि वो डिग्री में होना चाहिए, तभी आप क्या करोगे, रेडियन में परिवर्तित कर पाओगे। तो हमने पूरी सवाल को क्या कर दिया है इस टाइम में, इस टाइम में हमने पूरी सवाल को डिग्री में परिवर्तित कर दिया है। अब हम इस सवाल को क्या करेंगे, रेडियन में परिवर्तित करेंगे। देखिए ये हो जाएगा कितना, 121 बटा तीन गुणे, जब आप डिग्री से रेडियन की तरफ बढ़ोगे तो कौन मिलेगा, पाई बटा 180, ये हो जाएगा पाई बटा 180, ठीक है। सॉल्व कर लीजिए इसे, देखिए कितने से कटेगा ये, तीन से, ये ये तो 11 से कटेगा, ठीक है। इसके लिए हो जाएगा 121 पाई बटा, यहाँ हो जाएगा कितना, अठारह तिरिक चौवन, पाँच सौ चालीस, ठीक है ना। ये हो जाएगा आपका क्या आंसर, किसमें कहा जाएगा, ये रेडियन में कहा जाएगा, ठीक है ना। ये देख लीजिए, आगे ऐसे ही और भी बहुत सारी सवालें आपको प्रश्नावली में देखने के लिए मिलेंगी, जिसमें हम उसे परिवर्तित करते रहेंगे, ठीक है। आगे देखिए, अगले उदाहरण में हम ले लेते हैं दूसरा उदाहरण, जिसमें वो कह रहे हैं कि छः रेडियन, छः रेडियन को क्या कीजिए, परिवर्तित कीजिए डिग्री में। किसमें परिवर्तित कीजिए, डिग्री में, ठीक है। अभी अभी हमने एक सवाल लगाई थी जिसमें हमें क्या कहा गया था, डिग्री टू रेडियन में। अब हमारे पास सवाल क्या है, रेडियन है, जिसे हमें किसमें बदलना है, डिग्री में, ठीक है ना। छः रेडियन कितना है, छः रेडियन। ध्यान से देखिए, छः रेडियन है, डिग्री में जाना है हमें, तो ये कौन सा टाइप हुआ, टाइप टू। ये देखिए टाइप टू, रेडियन टू का डिग्री, तो कौन हो जाएगा, एक सौ अस्सी बटा पाई। तो यहाँ कितना हो जाएगा, छः गुणे एक सौ अस्सी बटा पाई, इसका भी बटा क्या करेंगे, एक कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा छः गुणे एक सौ अस्सी बटा पाई, ठीक है। आप चाहें तो क्या कर सकते हैं, पाई का मान रख सकते हैं। अगर इसे आ, देखिए, अगर पाई में दिखता रहेगा तब तो रेडियन रहेगा, तो पाई को तो हटाना पड़ेगा, इसलिए आप क्या कीजिए, पाई का मान रख दीजिए। तो पाई का मान रखेंगे तो ये हो जाएगा छः गुणे एक सौ अस्सी बटा बाईस बटे सात, ठीक है। ये देखिए यहाँ पाई का मान हमने रखा है, पाई का मान होता है बाईस बटे सात। अब ये जो बाईस बटे सात का सात है ये भिन्न के भिन्न में है, तो ये क्या हो जाएगा, जब परिवर्तित होगा ये वाली लाइन गुणे में बदलेगी तो ये सबसे ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ क्या बना लेगा, ये ये हो जाएगा छः गुणे एक सौ अस्सी गुणे सात बटा बाईस, ठीक है ना। ध्यान से देखिए क्या कर लेते हैं, इसे कटपिट कर लेते हैं, दो से काट लेते हैं, दो तिहाई छः, दो एक अन्नम दो, दो एक अन्नम दो। चलिए गुणा करते हैं, कितना हो जाएगा, सात तिरिक इक्कीस गुणे एक सौ अस्सी बटा ग्यारह, ठीक है। और भी गुणा करना पड़ेगा हमें, जिसमें वो गुणा करना है एक सौ अस्सी गुणे कितना, इक्कीस। देखिए गुणा करेंगे तो एक से आठ में आठ, एक से एक में एक, दो से आठ में सोलह, दो से एक में दो, अच्छा दो आठ सोलह, हासिल एक लगा था, दो एक नम दो और एक तीन, यहाँ हो जाएगा आठ, यहाँ सात, यहाँ तीन और यहाँ जीरो, ठीक है। तो कुल मिला जुला के हमें जो मिलने वाला है वो कितना मिलने वाला है, तीन हज़ार सात सौ अस्सी बटा कितना, ग्यारह, ठीक है। चलिए डिवाइड करते हैं, डिवाइड करेंगे इसे यहाँ इलेवन से, ठीक है। यहाँ कितना हो जाएगा, ग्यारह तिया तैंतीस, कितना बचा चार, कितना उतारेंगे आठ, ठीक है, अड़तालीस हो गया। कितनी बार जाएं, चार बार जाएं, तो यहाँ हो जाए कितना चौवालीस, बचेगा कितना चार, उतारेंगे कितना जीरो, ठीक है। यहाँ हो जाए कितना ग्यारह तिया तैंतीस, ठीक है, तो बचेगा कितना सात, ठीक है। अब हमारे पास कोई अंक उतारने के लिए नहीं है, इसलिए शेषफल कितना हो जाएगा सात। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तीन सौ तिरालीस सही सात बटे ग्यारह क्या डिग्री, ठीक है। आप चाहें तो इसका इस तीन सौ तिरालीस सही सात बटा ग्यारह डिग्री को क्या कर सकते हैं, मिनट सेकंड में भी परिवर्तित कर सकते हैं, ठीक है। वैसे तो ये जो पूरी बात है, इस पूरी बात में तीन सौ तिरालीस तो पूरा डिग्री में ही है, बचा कौन है, सात बटा ग्यारह, ठीक है। इसे बदलने के लिए हम लोग क्या करेंगे, एक अंश में साठ मिनट होता है तो सात बटा ग्यारह अंश में कितना मिनट होगा, ये सब क्या करेंगे, आपस में परिवर्तित कर लेंगे। जैसे देख लीजिए कि हम जानते हैं कि एक अंश बराबर साठ मिनट, तब क्या हो जाएगा हमारे पास, कितना अंश है, सात बटा ग्यारह, तो सात बटा ग्यारह में कितना हो जाएगा, साठ गुणे सात बटा ग्यारह, ठीक है। इसे सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, सात छंग बयालीस, चार सौ बीस बटा कितना, ग्यारह, भाग दे दीजिए, भाग देंगे तो ग्यारह तीन कितना हो जाएगा, तैंतीस, ठीक है। ग्यारह तीन तैंतीस, तैंतीस में नौ जोड़ेंगे तो बयालीस हो जाएगा, तैंतीस, अच्छा भाग दे लेते हैं, ग्यारह भागे चार सौ बीस, ग्यारह तिया तैंतीस, बारह में से तीन गए नौ, यहाँ बचेगा जीरो, यहाँ जीरो, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, कितना अट्ठासी, दो नब्बे, दो बच जाएगा, तो ये हो जाएगा कितना अड़तीस, अड़तीस सही दो बटा ग्यारह। अगर आप इसे आगे बढ़ा के लिखना चाहते हैं तो कैसे लिखेंगे, लिखेंगे तीन सौ तिरालीस अंश अड़तीस मिनट, अड़तीस, अड़तीस सही दो बटा ग्यारह मिनट, ठीक है, ये हो जाएगा। और अगर आप इसे और आगे करके लिखना चाहें तो इस दो बटा ग्यारह को भी क्या कर सकते हैं, सेकंड में परिवर्तित करेंगे, जो पूरी तरह से कटेगा नहीं, आपको जो आंसर मिलेगा वो लगभग में आंसर मिलेगा, ठीक है ना। तो ये रहा आपका क्या आंसर, छह डिग्री को रेड, छह रेडियन को डिग्री में परिवर्तन। आई होप वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।